नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
प्रभाग 12 पर बने रिंग रोड के कारण भारी वाहनों की संख्या लगातार बढ़ते जा रही है। विशेष रूप से सीमेंट रोड का निर्माण पूरा होने के बाद से वाहनों की संख्या और उसकी रफ्तार भी लगातार बढ़ती ही गई है। इस कारण दाभा एरिया और उसके आसपास के लगे सभी लेआउट में रहने वाले लोगों को एक अनदेखा खतरा पैदा हो गया था। इस खतरे को भांपकर लगातार 2017 से दाभा के मुख्य चौराहे पर ट्रैफिक सिग्नल लगाने का संघर्ष शुरू किया गया था। ट्रैफिक पुलिस के डीसीपी सारंग आव्हाड को प्रत्यक्ष ज्ञापन सौंपकर इस समस्या के लिए समाधान की मांग की गई थी। उसके बाद महानगर पालिका और पुलिस विभाग से समन्वय साधकर सिग्नल लगाने की प्रक्रिया आगे बढ़ाई गई। समूचे प्रभाग की नारी शक्ति के साथ मिलकर इस सिग्नल व्यवस्था का लोकार्पण किया गया। अब खतरनाक चौराहे की समस्या तो वैसे निपट गई है, लेकिन फिर भी यह चौराहा पार करते समय नागरिकों को सावधानी बरतना जरूरी है। जरीपटका में नवगठित सिंधु सामाजिक संस्था की ओर से पूर्व नगर सेवक सुरेश जग्यासी के संयोजन में झूलेलाल जयंती मनाई गई। इस अवसर पर 551 द्वीप जलाकर तथा झूलेलाल साई की मूर्ति पर माल्यार्पण, महाआरती कर जयघोष किया गया। सुरेश जग्यासी ने उपस्थितों को झूलेलाल जयंती का महत्व बताते हुए उन्हें शुभकामनाएं दी। साई केशवदास जग्यासी एवं पंडित मुरलीधर शर्मा के हाथों विधिवत पूजा अर्चना की गई। इस अवसर पर कशिश सचानी, मनीषा मोटवानी, किरण कृष्णानी, मोनिका मेठवानी, निशा मनवानी, नव्या सचदेव, कमलेश उदासी, ज्योति जग्यासी, दिया जग्यासी, कनिष्का भोजवानी, मोनिका भुजवानी, हर्षिता जग्यासी, काड़वी आर्य आदि उपस्थित थे। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में मुख्य रूप से ठाकुरदास जग्यासी, ठाकुरदास जेठवानी, चंद्रकांत भागचंदानी, राकेश गुरवानी, मोहन जग्यासी, कन्हैया आलवानी, प्रशांत जग्यासी, सोनू छाबरा, हरीश चौधरी, सेवक चेतनानी, हन्नी खट्टर, लक्ष्मण थावानी, शशि उके, राधाकृष्ण मसन, पुरुषोत्तम रामचंदानी, कमल जग्यासी, प्रदीप मोतीरामानी, मुकेश खुशालानी, दर्शन गुरुबख्शानी, मोहित सचदेव आदि ने योगदान दिया। Sindhi council of India Nagpur ladies chapter की महिलाओं द्वारा गांधी सागर झूलेलाल मंदिर में बहराना पूजा कर बड़े ही उत्साह के साथ नववर्ष का स्वागत किया गया। महंत मोहनदास ठाकुर द्वारा बहराना की विधिवत पूजा करवाई गई, जिसमें उन्होंने बहराने की महिमा ज्योत की विशेषता पर प्रकाश डाला। भविष्य में सभी के परिवार में असीम सुख, शांति, समृद्धि, आपसी भाईचारे में प्रेम रहे, यह अरदास की गई एवं झूलेलाल जी की आरती, प्रसाद, दर्शन का सभी ने लाभ उठाया। इस कार्यक्रम में संस्था अध्यक्षा जया खत्री, महासचिव भारती आसुदानी, लक्ष्मी वाधवानी, सोनल लालवानी, शोभा भागिया, दिव्या गुरबानी, स्वाति रुचंदानी, भारती जेसवानी, प्रियंका पंजवानी, आभा आसुदानी, उषा अमेसर, रूही खत्री, शिवानी, अंजू ममतानी, रेखा ठाकुर, जया पुरस्वानी की उपस्थिति रही। कलगीधर सत्संग मंडल के एडवोकेट ममतानी, डॉक्टर गुरमुख ममतानी का विशेष सहयोग रहा। सभी ने सिंधी छेज नृत्य कर अपनी खुशी का इजहार किया। नववर्ष पर सिंधी काउंसिल NAGPUR टीम की सदस्यों ने बहराने साहिब पूजा द्वारा सिंधी संस्कृति से जुड़कर आने वाली पीढ़ी के लिए एक मिसाल पेश की। भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की 131वीं जयंती के अवसर पर रविवार 10 अप्रैल की शाम 7 बजे सोनी मराठी चैनल पर बोला जय भीम कार्यक्रम प्रस्तुत किया जाएगा। इस कार्यक्रम में शिंदे परिवार के मशहूर गायक बाबा साहेब के संदर्भ में कई गीत गाएंगे। बोल जय भीम कार्यक्रम के जरिए पहली बार शिंदे परिवार की तीन पीढ़ियां एक ही मंच पर अपनी कला का परिचय देंगी। दिग्गज गायक आनंद शिंदे, सभी के पसंदीदा गायक उत्कर्ष शिंदे और तीसरी पीढ़ी के गायक आह्लाद आदर्श शिंदे अपने गायन से सभी को मंत्रमुग्ध कर देंगे। गायक कविता राम, माझी रमाई और भीम विक्रमी वीरा भी करेंगे। प्रसिद्ध गायक नंदेश उमप भी गीत गाएंगे। इस कार्यक्रम का संचालन संतोष पवार और नंदेश उमप करेंगे। बाबा साहेब को उनके जन्मदिन पर संगीत के जरिए दिए जाने वाले अभिवादन कार्यक्रम को रविवार 10 अप्रैल की शाम 7 बजे सोनी मराठी चैनल पर दर्शक देख सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी के बयालीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर महानगर भाजपा द्वारा शिक्षक सहकारी बैंक सभागार में आयोजित कार्यकर्ताओं सम्मेलन में पूर्व वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने संबोधित करते हुए कहा कि जनसंघ के बाद 6 अप्रैल 1980 को स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा भाजपा की स्थापना की गई। तब से आज तक कार्यकर्ताओं के भरोसे पर हर संघर्ष के बाद भी हमेशा पार्टी मजबूती से उभर कर कामयाब होकर आई है। समाज सेवा को कार्यकर्ताओं ने हमेशा महत्व दिया है। कोरोना काल के दौरान जब सभी पार्टी के कार्यकर्ता एवं नेता खुद की जान बचाने के लिए घरों के अंदर बैठे थे, उस समय केवल भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता अपने नेता के आदेशानुसार खुद की जान की परवाह न करते हुए मरीजों की जान बचाने में हर संभव प्रयास कर रहा था और यही सच्ची समाज सेवा है। सबका साथ सबका विकास का मोटो भाजपा कार्यकर्ताओं में कूट कूट कर भरा है। इसलिए कार्यकर्ता हमारे संगठन की आत्मा की तरह है, जिसके भरोसे देश ही नहीं हम विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन गए हैं। देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और राज्य में विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस विकास समाज के अंतिम व्यक्ति तक सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। नांदेड़ के जाने माने मारवाड़ी समाज के व्यवसायी और सामाजिक कार्यकर्ता संजय बियाणी की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई।
nagpur में मारवाड़ी युवा मंच के vidarbha प्रमुख महेश बंग के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने घटना का विरोध करते हुए मुख्यमंत्री को nagpur के जिलाधिकारी के माध्यम से निवेदन किया तथा गुनहगारों को तुरंत गिरफ्तार कर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और भविष्य में इस प्रकार की कोई भी घटना न हो, इसके लिए सरकार और गृह मंत्रालय ठोस कार्रवाई करे, ऐसा ज्ञापन में कहा गया। प्रतिनिधिमंडल में मारवाड़ी युवा मंच के vidarbha प्रमुख महेश बंग, अध्यक्ष कन्हैया मंत्री, सचिव हेमंत शर्मा, कोषाध्यक्ष अश्विन अग्रवाल, राजेश अग्रवाल, हिमांशु चांडक, प्रतीक बागड़ी, राजा मोहता, हेमंत राठी, दीपक मोहता, मुरारी अग्रवाल शामिल थे। इसके अलावा हरेश सोनी, राज चांडक, विजय जोशी, हरीश राठी और मारवाड़ी युवा मंच के अन्य पदाधिकारी भी उपस्थित थे। भारतीय जनता पार्टी लक्ष्मीनगर क्षेत्र के भाजपा पदाधिकारी तुषार ठवरे की कोरोना काल में मौत हो गई थी। वे रामनवमी के जुलूस के दौरान कई वर्षों से नियमित रूप से लक्ष्मीनगर पिज्जा हट के सामने छाछ बांटने का कार्य कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस के अवसर पर तुषार ठवरे की याद में उसी स्थान पर शीतल जल सेवा शुरू की गई है। इस नेक कार्य के साथ ही पूर्व महापौर संदीप जोशी की संकल्पना से निस्वार्थ समर्पण के साथ पार्टी की सेवा करने वाले इस कार्यकर्ता को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर पूर्व महापौर संदीप जोशी ने विश्वास व्यक्त किया कि भारतीय जनता पार्टी दक्षिण पश्चिम nagpur के दिवंगत कार्यकर्ता ठवरे का यह कार्य पार्टी के हर सदस्य को सामाजिक कार्य करने के लिए प्रेरित करेगा। इस अवसर पर बोहरे, महेंद्र भूगावकर, मनोज देशपांडे, शांतनु येरपुडे, राजेंद्र मुंडले, दीपक वानखेड़े, मंगेश उपासनी, राजू कुलकर्णी, जयंत आदमने, अजय डागा, कौस्तुभ खांडेकर, मनीष जैन, आशीष पुसतकर, अमोल वाटक आदि उपस्थित थे। रेलवे प्रशासन द्वारा यात्रियों को यात्रा के दौरान आरामदायक व बेहतर सुविधा उपलब्ध कराने हेतु निम्न गाड़ियों में दो स्लीपर कोच को हटाकर उसके स्थान पर दो एसी थ्री कोच जोड़ने का निर्णय लिया गया है। गाड़ी नंबर दो दो आठ नौ चार हावड़ा साईनगर शिरडी एक्सप्रेस में हावड़ा से दिनांक चार अगस्त 2022 तथा गाड़ी नंबर दो दो आठ नौ तीन साईनगर शिरडी हावड़ा एक्सप्रेस में साईनगर शिरडी से दिनांक छः अगस्त 2022 से दो स्लीपर कोच को हटाकर उसके बदले दो एसी थ्री टायर कोच जोड़ा जा रहा है। गाड़ी नंबर दो दो आठ चार छः हटिया पुणे एक्सप्रेस में हटिया से दिनांक पाँच अगस्त 2022 से तथा गाड़ी नंबर दो दो आठ चार पाँच पुणे हटिया एक्सप्रेस में पुणे से दिनांक सात अगस्त 2022 से दो स्लीपर कोच के स्थान पर दो एसी थ्री कोच को हटाकर उसके बदले दो एसी थ्री कोच जोड़ा जा रहा है। गाड़ी नंबर एक दो आठ तीन चार हावड़ा अहमदाबाद एक्सप्रेस में हावड़ा से दिनांक पाँच अगस्त 2022 से तथा गाड़ी नंबर एक दो आठ तीन तीन अहमदाबाद हावड़ा एक्सप्रेस में अहमदाबाद से दिनांक आठ अगस्त 2022 से दो स्लीपर कोच को हटाकर उसके बदले दो एसी थ्री टायर कोच जोड़ा जा रहा है।
इष्टदेव झूलेलाल की जयंती पर गांधी सागर स्थित झूलेलाल मंदिर में झूलेलाल सिंधी वेलफेयर सोसाइटी द्वारा आयोजित चेटीचंड महोत्सव में सिंधी कलाकारों एवं युवाओं ने सिंधी हास्य नाटक तोबा तोबा भगवान बचाए का मंचन किया, जिसे दर्शकों ने काफी पसंद करते हुए सराहना की। कार्यक्रम के उद्घाटन के अवसर पर झूलेलाल सिंधी वेलफेयर सोसाइटी के महंत मोहनलाल ठाकुर, संस्था अध्यक्ष रमेश जेसवानी, सुनील जग्यासी व नंदलाल हरद्वानी उपस्थित थे। इस हास्य नाटक के लेखक अजमेर के प्रसिद्ध कवि ढोलन राही तथा निर्माता एवं निर्देशक तुलसी सेतिया है। नाटक में भाग लेने वाले गुरमुख मोटवानी, किशोर लालवानी, मीरा जारानी, लक्ष्मण थावानी, सुनील बत्रा, आशु तुलसानी, परमानंद कुकरेजा, पवन चेलानी तथा चंदू गोपानी ने अपनी कला का जौहर दिखाया। मेकअप लालजी श्रीवास ने किया, स्टेज व्यवस्था महेश चेलानी ने की। यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 3,320 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख सत्रह हजार रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे छत्तीस हजार रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत आठ मामलों में बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे छियानवे हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से NAGPUR सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
पूर्व NAGPUR के विधायक कृष्णा खोपड़े की उपस्थिति में सतरंजीपुरा स्थित भाजपा कार्यालय में बयालीसवां स्थापना दिन मनाया गया। पूर्व NAGPUR अध्यक्ष संजय अवचट ने बताया कि स्थापना दिन के अवसर पर 334 बूथ अध्यक्ष के नेतृत्व में पार्टी का ध्वज फहराया गया। 102 शक्ति केंद्र प्रमुखों ने अपने अपने परिसर में किए गए कार्यों को लेकर जानकारी दी और भारतीय जनता पार्टी की स्थापना दिवस के अवसर पर शुभकामनाएं दी। सभी शक्ति केंद्र प्रमुखों को नेम प्लेट लगाने के निर्देश दिए गए। पूर्व NAGPUR के कार्यालय में हुए कार्यक्रम का संचालन जेपी शर्मा ने किया और मान्यवरों का आभार सुधीर दुबे ने माना। इस कार्यक्रम के सफलतार्थ महामंत्री सेतराम सेलोकर, राजू गोतमारे, संपर्क प्रमुख सुनील सूर्यवंशी, मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल, विजय अग्रवाल, मनोहर केलवतकर, बाला वानखेड़े, चंद्रिका पांडे, राजू दरोडे, विनोद वंजारी, विलास पराते, भोला शर्मा, वर्षा मिलमिले, माया बारापत्रे, राजेश ठाकुर, विनोद बांगड़े, रवि गोस्वामी आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारियों ने प्रयास किए। शिवसेना के प्रवक्ता और vidarbha में शिवसेना के पूर्व सांसद प्रकाश जाधव के जन्मदिन के उपलक्ष्य में रवि भवन NAGPUR में धूमधाम से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर विनोद कल्याणी ने प्रकाश जाधव को छत्रपति शिवाजी महाराज की चांदी की मूर्ति भेंट की। विनोद कल्याणी ने जाधव को बताया कि समस्त शिवसेना के कार्यकर्ता आम जनता की सेवा हेतु कटिबद्ध है। अपने सत्कार के उत्तर में प्रकाश जाधव ने सभी का आभार मानते हुए कहा कि कार्यकर्ताओं ने पार्टी की विरासत को बरकरार रखने हेतु सामान्य जनता के प्रश्नों को हल कर उनकी समस्या को सुलझाने में अहम योगदान दिया है। आगे भी ऐसा करते रहें, तभी आप बाला साहेब ठाकरे के सपने को पूरा कर सकेंगे। शिवसेना का जन्म ही लोगों की सेवा के लिए हुआ है। हम सब मिलकर कड़ी मेहनत कर बाला साहेब ठाकरे के सपने को साकार करेंगे। इस आशय के विचार जाधव ने व्यक्त किए। इस अवसर पर NAGPUR शिवसेना के पदाधिकारीगण राजेश तुमसरे, प्रवीण जुमले, राजा रामदार, विनोद कल्याणी, मनोज साहू, किशोर ठाकरे, सोनाली कल्याणी, पीयूष मेश्राम एवं बड़ी संख्या में शिव सैनिक उपस्थित थे। रेलवे प्रशासन द्वारा अधोसंरचना विकास के कार्यों को शीघ्र पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। इसी संदर्भ में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल के अंतर्गत कोरबा गेवरा दोहरी लाइन सेक्शन के कुसुमुंडा ब्लॉक केबिन में सिग्नलिंग कनेक्टिविटी का कार्य दिनांक 6 अप्रैल 2022 से 8 अप्रैल 2022 तक किया जा रहा है। इस कार्य के फलस्वरूप कुछ यात्री गाड़ियों का परिचालन प्रभावित रहेगा। दिनांक 6 अप्रैल 2022 से 8 अप्रैल 2022 तक गाड़ी संख्या शून्य आठ दो एक शून्य बिलासपुर गेवरा पैसेंजर स्पेशल रद्द रहेगी। दिनांक 6 अप्रैल 2022 से 8 अप्रैल 2022 तक गाड़ी संख्या शून्य आठ आठ छः एक Gondia Jharsuguda MEMU passenger special भी रद्द रहेगी। दिनांक 7 अप्रैल 2022 से 9 अप्रैल 2022 तक गाड़ी संख्या शून्य आठ आठ छः दो Jharsuguda Gondia MEMU passenger special train रद्द रहेगी। दिनांक 7 अप्रैल 2022 को गाड़ी संख्या एक दो दो पाँच एक यशवंतपुर कोरबा एक्सप्रेस बिलासपुर स्टेशन में समाप्त होगी तथा गाड़ी संख्या एक दो दो पाँच दो कोरबा यशवंतपुर एक्सप्रेस बिलासपुर से यशवंतपुर के लिए रवाना होगी। दिनांक 6 अप्रैल 2022 से 8 अप्रैल 2022 तक गाड़ी संख्या शून्य आठ सात चार छः Raipur Gevra MEMU passenger special Korba station में समाप्त होगी तथा दिनांक 7 अप्रैल 2022 से 9 अप्रैल 2022 तक गाड़ी संख्या शून्य आठ सात चार पाँच Gevra Raipur MEMU passenger special Korba से रायपुर के लिए रवाना होगी। NAGPUR शिवसेना युवा सेना के सचिव वरुण सरदेसाई का NAGPUR हवाई अड्डे पर शिवसैनिक ने धूमधाम से स्वागत किया। NAGPUR महानगर पालिका चुनाव को लेकर व NAGPUR जिले में युवा सेना को मजबूत करने का कार्य वरुण सरदेसाई को सौंपा गया है। इस अवसर पर विधायक आशीष जायसवाल प्रमुखता से उपस्थित थे। युवती सेना की जिला प्रमुख माधुरी पालीवाल, विनोद कल्याणी, सोनाली कल्याणी, श्रुति मेश्राम, पीयूष मेश्राम भी उपस्थित थे। Art of living NAGPUR centre द्वारा शनिवार 9 अप्रैल को शाम 8 बजे से कवि सुरेश भट्ट सभागृह में भजन संध्या का आयोजन किया गया है। आर्ट ऑफ लिविंग के सुप्रसिद्ध व जनप्रिय गायक विक्रम हाजरी जी अपनी सुमधुर आवाज में भजन व गीतों की प्रस्तुति करेंगे। इस अद्भुत व अनमोल शाम का आनंद लेने हेतु आर्ट ऑफ लिविंग के प्रशिक्षक व स्वयंसेवक से संपर्क कर अपना निःशुल्क प्रवेश पत्र प्राप्त करने की अपील की गई है। पुणे के धर्म प्रचारक स्वामी ज्ञान दीपक के NAGPUR आगमन के दौरान उनका सारस्वत सिंध ब्राह्मण मंडल की ओर से सत्कार किया गया। इस अवसर पर पंडित दयाल शर्मा, राजू महाराज, पंडित सुनील शर्मा, हरीश महाराज, अजित शर्मा, पंडित राम विवेक मिश्रा, राजेश शर्मा, जगदीश भट्ट, ऋषि शर्मा, अमित कुमार आदि उपस्थित थे।
परमात्मा एक सेवक मंडल के संचालक व ज्येष्ठ मार्गदर्शक प्रवीण उराडे की उपस्थिति में शहीद चौक पर सहभागी भक्तगण को मट्ठा एवं महाप्रसाद महान त्यागी बाबा जुमदेव जी की 101वीं जयंती के अवसर पर वितरण किया गया। इस अवसर पर गुड्डू अग्रवाल, समाज सेवक विनोद इंगोले, सुनील जैस, रुपेश चौरसिया, शेखर उराडे, रुपेश उत्खेड़े, राकेश बागड़े, राकेश उराडे, विक्की गुमगांवकर, शेखर पौनीकर, तुलसीराम इटनकर, प्रकाश वंजारी आदि उपस्थित थे। धारस्कर रोड इतवारी श्री द्वारकाधीश देवस्थान का अट्ठाईसवां वार्षिकोत्सव कांची प्रतिवादी भयंकर मीठाधीश जगतगुरु श्री श्री निवासाचार्य जी के सानिध्य में जारी है। वार्षिक उत्सव में 6 अप्रैल को सुबह 10 बजे कदम भात की गोष्ठी प्रसाद भगवान को अर्पण कर प्रसाद रूप में श्रद्धालुओं में वितरित किया गया। श्रीमन नारायण उच्चारण से मंदिर मंडप गुंजित होता रहा। शाम को 6 बजे भगवान के कल्याणोत्सव हेतु बारात भ्रमण के लिए बाजे गाजे समेत निकाली गई एवं भगवान का कल्याण उत्सव संपन्न किया गया, जिसमें भक्तों की बढ़ चढ़कर उपस्थिति रही। आज 7 अप्रैल को मंगल कलश शोभा यात्रा मंदिर से निकलेगी, जो किराना ओली होते हुए माहेश्वरी भवन, शहीद चौक, टांगा स्टैंड से मंदिर पहुंचेगी। यहाँ भगवान का महाअभिषेक होगा। श्री अनंत रामानुज कोट सत्संग भवन ने भक्तों से आयोजन में उपस्थित होने का निवेदन किया है। भाजपा एनजीओ आघाड़ी द्वारा भाजपा का झंडा लहराया गया। सर्वप्रथम भाजपा एनजीओ आघाड़ी के अध्यक्ष नरेश जुम्मानी ने अपने निवास स्थान पर झंडा लहराया एवं आम्बेडकर चौक पर भाजपा के पदाधिकारियों द्वारा ढोल बजाकर उत्साह प्रकट किया गया एवं जनता को मिठाई वितरण की गई। सन 1980 में देश के भाजपा के प्रथम अध्यक्ष भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने भारतीय जनता पार्टी की स्थापना की और प्रथम राष्ट्रीय अध्यक्ष बने और उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए देश की 80 करोड़ जनता से कहा कि अंधेरा हटेगा, सूरज निकलेगा एवं कमल खिलेगा। उनकी ये वाणी सत्य साबित हुई है और आज अनेक प्रांतों में भाजपा की सरकार है एवं देश का नेतृत्व भी भाजपा ही कर रही है। आज पार्टी का मूल मंत्र पहले राष्ट्र, बाद में पार्टी, अंत में सबका साथ सबका विकास, ये स्लोगन कार्यकर्ताओं को प्रेरणा देती है। आज भाजपा में संपूर्ण देश से 11 करोड़ से अधिक सदस्य हैं। आज इस खुशी के अवसर पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में भाजपा के कार्यकर्ताओं को बधाई दी। इस अवसर पर भाजपा एनजीओ आघाड़ी के अध्यक्ष नरेश जुम्मानी, पूर्व नगर सेवक महेंद्र राउत, जन चौपाल अध्यक्ष नामदेव ठाकरे, ज्येष्ठ आघाड़ी विजय व्यास, दिनेश पटेल, प्रकाश शर्मा, संजय बादुले, मोहन पटेल, जितेश सोहंदानी आदि भाजपा के सदस्यगण उपस्थित थे। पूर्व NAGPUR विधानसभा क्षेत्र में वैष्णो देवी चौक देशपांडे लेआउट में भाजपा स्थापना दिवस के अवसर पर भाजपा पूर्व NAGPUR मीडिया प्रमुख व समाज सेवी मनोज अग्रवाल व भाजपा एनजीओ आघाड़ी के पूर्व NAGPUR महामंत्री वेद प्रकाश सोनी ने भाजपा का झंडा फहराकर लोगों को भाजपा स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित भारतीय जनसंघ से इस नई पार्टी का जन्म हुआ। 1977 में आपातकाल की घोषणा के बाद जनसंघ का कई अन्य दलों से विलय हुआ और जनता पार्टी का उदय हुआ। पार्टी ने 1977 के आम चुनाव में कांग्रेस से सत्ता छीन ली और 1980 में जनता पार्टी को भंग करके भारतीय जनता पार्टी की नींव रखी गई। इस अवसर पर अग्रवाल के साथ मधुसूदन सारडा, अशोक हाड़ा, शरद हाड़ा, राकेश आगरे समेत कई भाजपा कार्यकर्तागण उपस्थित थे।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।